गुड मॉर्निंग क्लास लास्ट के लेक्चर में हमने distillation की जनरल डेफिनेशन और उससे रिलेटेड जितनी भी टर्म्स distillation को डिफाइन करने में यूज़ होती हैं या इस्तेमाल होती हैं, उनके बारे में पढ़ा था। आज हम distillation के मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। चूँकि distillation के बारे में मैं पहले ही काफ़ी कुछ बता चुकी हूँ कि distillation में जनरली किसी भी लिक्विड मिक्सचर को वेपर जनरेट होने तक या भाप जनरेट या बाष्प जनरेट होने तक गर्म किया जाता है। उसके बाद उस वाष्प या वेपर को ठंडा करके एकत्रित कर लेते हैं और वह हमारा फाइनल प्रोडक्ट होता है। अगर हमें उस वेपर में या जो भी हमने भाप को या वाष्प को इकट्ठा किया है, अगर हमें और भी ज़्यादा प्योरिटी या और भी ज़्यादा शुद्धता चाहिए होती है तो उसके बाद में हम वापस से उस वेपर को या उस लिक्विड को दोबारा कॉलम में डाल देते हैं, उसके बाद फिर से उसको हीट अप करते हैं या गर्म करते हैं, उसके बाद फिर से वो वेपर या भाप में कन्वर्ट होती है या परिवर्तित होती है और उसके बाद उसको दोबारा इकट्ठा करके आप फाइनल प्रोडक्ट प्राप्त कर लेते हैं। इस तरीके से distillation को करने के जो आपके प्रकार हैं वो निम्न प्रकार हैं, जैसे नंबर वन डिफरेंशियल और सिंपल distillation. सिंपल distillation आपका जैसे नाम में ही सिंपल है तो वैसे ही सिंपल है कि आप आप अपने लिक्विड मिक्सचर को रिएक्टर में या फिर distillation कॉलम में फीड करेंगे, स्टीम की मदद से उसको गर्म करेंगे और उसके बाद में फिर जब वो भाप में जनरेट हो जाएगा, भाप में बदल जाएगा, तो उस भाप को इकट्ठा करके आप अपना फाइनल प्रोडक्ट प्राप्त कर लेंगे। सेकेंड वन है फ्लैश और इक्विलिब्रियम distillation. फ्लैश और इक्विलिब्रियम distillation का मतलब है कि जब आप किसी भी high pressure stream, high pressure stream का मतलब है कि आपने अपने लिक्विड को इतना ज़्यादा गर्म कर लिया है कि वो लगभग लगभग थोड़ा लिक्विड और थोड़ा वेपर में या थोड़ा द्रव और थोड़ा भाप में बदल गया है। उसके बाद में आप उसको किसी वॉल्व की मदद से एकदम जैसे हमारा टैप होता है या फिर मान लें जैसे कि हमारा कोई भी जैसे कोई पाइप है, पाइप में बहुत तेज़ पानी बह रहा है और अचानक उसमें कोई छेद कर दे या पाइप काट दे, तो उससे क्या होगा कि जो हाई प्रेशर स्टीम है एकदम से बाहर निकल के पानी जो होता है फैल जाता है। इसी तरीके से फ्लैश distillation में होता है कि कोई भी हाई प्रेशर स्ट्रीम है या फिर आपकी कोई भी बहुत जो बहुत दाब के साथ अगर कोई द्रव या लिक्विड फ्लो कर रहा है, तो जैसे ही हम उसका प्रेशर कम करते हैं या उसका दाब कम करते हैं तो उसमें से, उसमें उपस्थित जितनी भी आपकी वेपर होती है या वाष्प होती है, वो सारी ऊपर उड़ जाती है और जितना भी लिक्विड होता है वो नीचे चला जाता है। तो वो आपका फ्लैश या इक्विलिब्रियम distillation कहलाता है। इसके बारे में मैं डिटेल में आगे के लेक्चर्स में बताऊँगी। और नंबर थर्ड होता है रेक्टिफिकेशन और फ्रैक्शनेशन। रेक्टिफिकेशन का मतलब है कि हमने सिंपल distillation किया। सिंपल distillation करने के बाद में जो हमें वेपर प्राप्त हुई, हम चाहते हैं कि वो हमें और ज़्यादा शुद्धता की मिले, तो उसकी शुद्धता को और ज़्यादा मतलब और ज़्यादा अचीव करने के लिए और ज़्यादा प्राप्त करने के लिए हम वापस उस वेपर को कॉलम में ही डाल देते हैं। उसके बाद में फिर और ज़्यादा शुद्धता प्राप्त करने के लिए वो जब वेपर में जनरेट होती है तो उसके बाद में फिर से उस वेपर को कॉलम में डाल दिया जाता है, जिसे वो लगातार उसका distillation होता रहता है और distillation होने के पश्चात वो आपको जो भी उस प्रोडक्ट की प्योरिटी चाहिए होती है या शुद्धता चाहिए होती है वो आपको मिल जाती है। तो नंबर थर्ड ये आपका रेक्टिफिकेशन का टाइप होता है या फ्रैक्शनेशन का टाइप होता है। आज हम डिफरेंशियल के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। नंबर वन डिफरेंशियल और सिंपल distillation. यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इन this distillation technique, इस distillation टेक्निक में जैकेटेड कैटल या रिएक्टर में लिक्विड मिक्सचर को स्टीम की मदद से गर्म किया जाता है। मैंने अभी जब इसके बारे में थोड़ा आपको बताया तो मैंने बताया कि इसमें हम अपने लिक्विड मिक्सचर को स्टीम की मदद से गर्म करते हैं। इसमें क्या होता है कि कोई ये जो distillation टेक्निक है इसमें जैकेटेड कैटल, कैटल यहाँ पे चूँकि आपका जो रिएक्टर है वो फ़िलहाल छोटा है तो उसको उन्होंने कैटल कहा है, या रिएक्टर भी कह सकते हैं या स्टिल भी कह सकते हैं। वो तीनों एक ही के एक ही रिएक्टर या फिर इक्विपमेंट के नाम है जिसमें सिंपल distillation किया जाता है। तो in this distillation technique jacketed kettle, jacketed kettle का मतलब है कि उसके चारों तरफ एक जैकेट लगी हुई है। यहाँ पर ये डायग्राम बना हुआ है। Then this one is jacket. Jacket का मतलब ये है कि आपका ये कॉलम है, कॉलम के बाहर की तरफ को एक उन्होंने एक्स्ट्रा कवर चढ़ाया हुआ है। इस कवर में हम अपनी स्टीम को फीड, इस कवर में हम अपनी स्टीम को फीड करते हैं। जब ये स्टीम ठंडी हो जाती है तो यहाँ से उसे कंडेंसेट की फॉर्म में निकाल लिया जाता है। अभी हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो इस distillation टेक्निक में जैकेटेड कैटल या रिएक्टर में लिक्विड मिक्सचर को स्टीम की मदद से गर्म किया जाता है। आपका जो भी लिक्विड जिसको गर्म करना है वो रिएक्टर के अंदर होगा और बाहर की तरफ को यहाँ पर आप उसकी स्टीम फीड करेंगे।
केटल की जैकेट में स्टीम फ़ीड की जाती है फ्रॉम here, यहाँ से। धीरे धीरे मिक्सचर को गर्म कर, क्योंकि आप जितना स्टीम डालेंगे उतना ही आपका जो भी लिक्विड मिक्सचर इस रिएक्टर के अंदर भरा हुआ है वो धीरे धीरे गर्म होता रहेगा। तो धीरे धीरे मिक्सचर को गर्म कर वेपर जनरेट की जाती है। फिर उस वेपर को कंडेंसर में ठंडा करके, कंडेंसर ऐसी डिवाइस है जो किसी भी वेपर को भाप में, सॉरी, किसी भी भाप को लिक्विड या द्रव में कन्वर्ट कर देती है। तो फिर उस वेपर को कंडेंसर में ठंडा करके रिसीवर, रिसीवर का मतलब ये है कि जहाँ पर हम अपने प्रोडक्ट को या उत्पाद को इकट्ठा कर रहे हैं उसको रिसीवर कहते हैं। तो फिर उस वेपर को कंडेंसर में ठंडा करके रिसीवर में कलेक्ट कर लिया जाता है। इतना मेरे ख्याल से आपको, आप लोगों को समझ आ गया होगा। मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ कि in this distillation technique jacketed kettle या रिएक्टर में लिक्विड मिक्सचर को स्टीम की मदद से गर्म किया जाता है। केटल के जैकेट में स्टीम फीड की जाती है। धीरे धीरे मिक्सचर को गर्म कर वेपर जनरेट की जाती है। फिर उस वेपर को कंडेंसर में ठंडा करके रिसीवर में कलेक्ट कर लिया जाता है। अब हम इसका डायग्राम देख लेते हैं कि जो सिंपल distillation यूनिट का डायग्राम होता है, ये आपका रिएक्टर होता है, ये जैकेटेड कैटल होती है या स्टिल होता है, इसको स्टिल भी कहते हैं। ये यहाँ पर आपकी, यहाँ पर पाइप्स लगे हुए होते हैं। इस इधर वाले जो पाइप होता है यहाँ से आपकी फीड जाती है। फीड के बारे में बता चुकी हूँ कि जिस भी लिक्विड मिक्सचर को हमें सेपरेट करना है या, या किसी भी दो कंपोनेंट को अलग-अलग करना है तो वो आपकी फीड कहलाती है। तो आपने यहाँ से अपना फीड दिया, उसके बाद में यहाँ से आप इसकी जैकेट में, ये रिएक्टर के अंदर नहीं है, ये रिएक्टर के बाहर की तरफ है, तो जो स्टीम होती है वो इसकी जैकेट में फ्लो की जाती है, प्रवाहित की जाती है। उसके बाद में आपने अपनी फीड यहाँ से दी, स्टीम यहाँ से दी, तो उसके बाद ये धीरे धीरे गर्म होता है, गर्म होता है। उसके बाद में जो भी इसकी वाष्प जनरेट होती है या वाष्प बनती है वो सारी की सारी वाष्प इस वाले हॉल से बाहर की तरफ को जाने लगती है। यहाँ पर ये सारा पाइपिंग सिस्टम है, तो ये इस पाइप की मदद से कंडेंसर में इकट्ठा कर लिया जाता है। उसके बाद में यहाँ से स्टीम जो हम फीड कर रहे हैं, अगर जब वो स्टीम ठंडी हो जाती है तो यहाँ पर एक वॉल्व लगे हुए होते हैं, उसके माध्यम से इस कंडेंसेट को इकट्ठा कर लिया जाता है। कंडेंसेट और कुछ नहीं, स्टीम का ही द्रव अवस्था में परिवर्तित रूप है। यहाँ से जब आप अपनी वेपर को एक ठंडा मतलब इकट्ठा कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ कंडेंसर में उसको ठंडा किया जाता है। कूलेंट इन कूलेंट आउट का मतलब ये है कि जो कूलेंट है आपका, मतलब जो भी इस वेपर को लिक्विड में बदलने के लिए या द्रव में बदलने के लिए जो भी आप माध्यम यूज़ करते हैं, जैसे कि सामान्य अवस्था में वाटर आपका यूज़ किया जाता है या जल या पानी यूज़ किया जाता है, तो वो जो पानी, ठंडा पानी हम यहाँ इसके जो अंदर वाला जो होता है, ये कंडेंसर जो होता है जनरली एक बड़ा सा पाइप जैसा हिस्सा होता है, उसमें छोटी छोटी सी ट्यूब होती हैं छोटी छोटी सी आपकी रॉड पड़ी हुई होती हैं। जो वेपर है वो हल्की होती है तो उसको सीधे सीधे उस पूरे पाइप के अंदर फ्लो करने दिया जाता है। वो जो ट्यूब्स होती हैं उसके अंदर पानी डाला जाता है तो यहाँ से क्या होता है कि हीट ट्रांसफ़र हो जाता है। जितनी भी वेपर की जो हीट होती है या फिर जो गर्मी होती है, वो जो पानी होता है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद में वो पानी उस वेपर को ठंडा करके यहाँ से बाहर चला जाता है और जो भी हमारी वेपर जो ठंडी हो जाती है वो उसको हम रिसीवर वन और रिसीवर टू में इकट्ठा कर लेते हैं। ये जो साइन होता है, ये आपका वॉल्व का साइन होता है। मतलब अगर हमारा जैसे हमने यहाँ पर हमारा जो भी प्रोडक्ट इकट्ठा हुआ है, उस प्रोडक्ट को मान लीजिए कि आपने रिसीवर वन में इकट्ठा करना है। रिसीवर वन जो आपका फुल हो गया तो आप क्या करेंगे, यहाँ से वॉल्व को बंद करके फिर दूसरे रिसीवर में इकट्ठा कर लेंगे। जितनी भी वेपर हमारी जनरेट होनी होती है वो ऊपर से जनरेट आप ऊपर से इकट्ठा कर लेते हैं। उसके बाद में जो रेजिड्यू बचता है, रेजिड्यू मतलब कि जो आपका अब वेपर में कन्वर्ट नहीं हो सकता या जितना भी उस मिक्सचर में वेपर में कन्वर्ट होने वाला कंपोनेंट था वो आपका पूरा का पूरा वेपर में कन्वर्ट हो गया है। तो यहाँ पर सिर्फ वो लिक्विड बचा है जो वेपर में कन्वर्ट नहीं हो सकता है। बहुत सारे ऐसे आपके कंपोनेंट होते हैं जिसमें से किसी एक ही लिक्विड को आपको वेपर में कन्वर्ट करना होता है, दूसरे लिक्विड को आपको नहीं करना होता। तो वो जो लिक्विड होता है वो आपका यहाँ इस जो कॉलम है, कॉलम के बॉटम से या उसके निचले हिस्से से इकट्ठा कर लिया जाता है, उसको हम जनरली रेजिड्यू कहते हैं। ये आपका सिंपल distillation यूनिट का ब्रीफ डिस्क्रिप्शन हो गया। आगे वाले लेक्चर में हम इसका मटेरियल बैलेंस पढ़ेंगे। मटेरियल बैलेंस कहने का मतलब ये है कि हम जो फीड यहाँ से दे रहे हैं उस फीड में हमारा जो भी कंपोनेंट है उसका हम जो भी हमारी अमाउंट है, अमाउंट कहने का मतलब ये है कि उसमें कितना केजी या कितना किलोग्राम आपका फीड में, जैसे बाइनरी कंपोनेंट के लिए अगर मान लें तो अगर ए कंपोनेंट और बी कंपोनेंट है तो अगर ए कंपोनेंट का हमको प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन निकालना है या प्रोडक्ट की मात्रा निकालनी है तो हम आसानी से मटेरियल बैलेंस लगा करके उसका फाइंड आउट कर सकते हैं, उसको ज्ञात कर सकते हैं। आगे वाले लेक्चर में हम मटेरियल बैलेंस के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.